Asia Cup में Pakistan का चार बड़ा हथियार, Nepal team वो चार बड़ा हथियार के लिए तैयारी नहीं किया तो Nepal team का हार तय है Asia Cup में Pakistan के खिलाफ। क्या चार बड़ा हथियार है Pakistan का जो Nepal team को डरा रहा है, Nepal team को टेंशन में डाल दिया, वो कौन सा चार बड़ा हथियार है गाइस, आप लोग भी जानना चाहते हो। वीडियो को लाइक, चैनल को सब्सक्राइब। चलिए वीडियो शुरू करते हैं। सबसे पहले Nepal team पहली बार Asia Cup में क्वालिफाई किया, जो कि पहली बार Nepal team Pakistan के साथ खेलेगा, Asia Cup में भिड़ंत करेगा, जो कि 30 अगस्त को पहला मैच नेपाल और Pakistan का जो पाकिस्तान में खेला जाएगा। वो कौन चार बड़ा हथियार है जो कि Nepal team को परेशानी में डाल सकता है, Nepal team को पहले मैच में हरा सकता है। Nepal team को वो चार बड़ा हथियार Pakistan का पहले मैच में ही Nepal team को कर सकता है बाहर। वो कौन चार बड़ा हथियार है Nepal team को सता रहा है, Nepal team को टेंशन में डाल दिया। किसी को मालूम है Pakistan आईसीसी का हर इवेंट खेलता है। Nepal team पहली बार Asia Cup में क्वालिफाई किया तो लेकिन Pakistan हर किसी को मालूम है मजबूत टीम है, उनका ऐलान हो गया, हर कोई स्कोर देखा होगा, उनका बैलेंस स्कोर है, बहुत जबरदस्त स्कोर ऐलान हुआ Pakistan का। Nepal team का भी स्कोर का ऐलान नहीं किया गया, Nepal team को स्कोर का ऐलान करना चाहिए, जबरदस्त स्कोर का ऐलान करना चाहिए कि दुनिया देख के परेशान और हैरान हो जाए नेपाल का स्कोर को देख के।
क्या बात है सर, क्या बात है सर।
पॉइंट पे आते हैं, क्या चार खूंखार खिलाड़ी हैं Pakistan की टीम में। Babar Azam Nepal team को टेंशन में डाल सकते हैं, अकेले दम पे मैच जिताने का क्षमता रखते हैं Babar Azam. हर किसी को मालूम Babar Azam दुनिया का नंबर 1 बैट्समैन अभी इस वक्त में Babar Azam है। Babar Azam वनडे मैच खेले, 100 मैच खेले हुए, जो कि 100 मैच में उनका शतक का भरमार देखा जाए तो 18 शतक है, 26 हाफ सेंचुरी है, जिनके उनका स्ट्राइक रेट 89 का स्ट्राइक रेट है, बैटिंग का एवरेज 59 का उनका एवरेज है। क्योंकि Babar Azam अकेले दम पे मैच जिताने की क्षमता रखते हैं, ये सबसे बड़ा हथियार है Pakistan का। Nepal team को जल्दी जल्दी Babar Azam को आउट करना पड़ेगा, टॉप ऑर्डर से जल्दी जल्दी आउट करना पड़ेगा, तभी जाकर Nepal team मैच में आ सकता है। दूसरा सबसे बड़ा हथियार जो है Pakistan का वो फखर जमान है। ओपनिंग में आगे जबरदस्त बैटिंग करते हैं, ताबड़तोड़ बैटिंग करते हैं, लंबे लंबे छक्के मारते हैं, जो कि Nepal team को Babar Azam और फखर जमान को जल्दी आउट करना पड़ेगा टॉप ऑर्डर से, तभी जाकर Nepal team गेम में आ सकता है, तभी जाकर Nepal team मैच जीतने का चांस रहेगा। जो कि Babar Azam 70 मैच खेले, 70 मैच में 3148 रन बनाए हुए हैं, जो कि उनका हाईएस्ट स्कोर देखा जाए 210 रन का हाईएस्ट स्कोर है। वनडे में वो 10 शतक मारे हुए, 15 हाफ सेंचुरी है। तो ये भी खूंखार बल्लेबाज है Pakistan के। दूसरा खूंखार बल्लेबाज फखर जमान है। Pakistan का जो तीसरा सबसे बड़ा हथियार हो शहंशाह अफरीदी। हर किसी को मालूम है शहंशाह अफरीदी जबरदस्त बॉलिंग करते हैं, नया बॉल हो पुराना बॉल हो विकेट लेके देते हैं, अपने टीम को सिंगल हैंडलिंग जिताने का वो क्षमता रखते हैं। बड़े बड़े बल्लेबाज उनके सामने घुटने टेक देते हैं, उनसे डरते हैं। तो Shaheen Shah Afridi one day match 36 match 70 wicket लिए, इकोनॉमी देखा जाए तो 5.52 का है। Nepal team को इनका संभल के खेलना चाहिए। Nepal team को शहंशाह अफरीदी बॉल संभल के खेलना चाहिए। जो हमारे ओपनर है उनको ओपनिंग संभल के करना चाहिए। शहंशाह अफरीदी के खिलाफ गेंदबाजी से सबसे बड़ा डर जो सताएगा Nepal team को वो शहंशाह अफरीदी। चौथा जो सबसे बड़ा हथियार है Pakistan का वो है हारिस रऊफ। हारिस रऊफ हर किसी को मालूम है जबरदस्त बॉलिंग करते हैं, पुराना बॉल हो गया, नया बॉल हो गया, विकेट निकाल के देते हैं और जबरदस्त बॉलिंग करते हैं, अपने टीम को अकेले दम पे मैच जिताने का क्षमता रखते हैं। 22 वनडे खेले हुए 39 विकेट लिए, इकोनॉमी देखा जाए तो उनका 5.85 का। ये चार बड़ा हथियार है Pakistan का टीम का। Nepal team को इनसे डर के रहना चाहिए, जल्दी जल्दी ऊपर से Pakistan का विकेट लेना चाहिए। टॉप ऑर्डर से जो Babar Azam हो गए, फखर जमान हो गए, कम रन पे ऑल आउट करना पड़ेगा Pakistan को, तभी जाकर Nepal team कहीं मैच जीत पाएगा। और Nepal team अगर बैटिंग कर रहा है तो हारिस रऊफ को, शहंशाह अफरीदी को संभल के खेलना पड़ेगा, ध्यान दे के खेलना पड़ेगा, तभी जाकर कहीं Nepal team मैच जीत पाएगा। बहुत बड़ा खतरा बन सकता है Nepal team के लिए चार बड़ा हथियार Pakistan का। Nepal team पहली बार Asia Cup खेल रहा है, तो अगर Nepal team Pakistan के खिलाफ अगर अच्छा प्रदर्शन किया, लड़के खेला, लड़के हारेगा तो कोई बात नहीं, हम लोग खुश हो जाएंगे। अगर Nepal team Pakistan के खिलाफ तैयारी नहीं किया, सोच समझ के मैदान में नहीं उतरा, प्लान से नहीं उतरा, तो Nepal team को बुरे तरीके से मैच में हार मिलेगा। तो Pakistan का जो चार बड़ा हथियार मैं बताया हूँ, ये चारों खिलाड़ी Pakistan का देखा जाए टॉप में रहते हैं और टॉप में फिनिश करते हैं, अकेले दम पे चारों खिलाड़ी मैच जिताने का क्षमता रखते हैं। तो Nepal team के चारों खिलाड़ी उनका बॉलिंग कैसे खेला जाता है, Babar Azam को कैसे आउट करने के लिए, फखर जमान को कैसे आउट करने के और बाकी खिलाड़ी उनको कैसे आउट करने के लिए, तो मोंटी देसाई को प्लान बनाना चाहिए, रोहित पौडेल को प्लान बनाना चाहिए, प्लान से ही मैच में उतरना चाहिए, Asia Cup में उतरना चाहिए, तभी जाके कहीं Nepal team मैच जीत पाएगा। आप लोगों को वीडियो अच्छा लगा हो तो वीडियो को लाइक और subscribe. Thank you for watching guys, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।